Hello students, good morning. YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक नए टॉपिक वैदिक काल के साथ आपका स्वागत करते हैं। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, वैदिक काल से पहले हमने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में अच्छे से पढ़ लिया है। तो आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें ताकि आप सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में और इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त कर सके। तो देखिएगा, आज हम पढ़ेंगे वैदिक काल का परिचय। तो वैदिक काल के बारे में हम आपको थोड़ा सा कुछ यहाँ पे इस वीडियो में बताएंगे। तो देखिएगा, सबसे पहले अपन बात करते हैं आधे इतिहास काल की। तो जो आधे इतिहास काल है यह है कौन सा काल था जिसमें पुरातात्विक और साहित्यिक दोनों स्रोत मिले, लेकिन साहित्यिक स्रोतों को पढ़ा नहीं गया, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से सिंधु घाटी सभ्यता है वो भी आधे इतिहास काल का ही एक पार्ट है, जिसका जो आधे ऐतिहासिक काल है इसका समय क्या था, तीन हजार ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व। और जो तीन हजार ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व इसको दो भागों में डिवाइड करा गया है। वो कौन से हैं दो भाग, सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक काल। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है ये इसका टाइम है पच्चीस सौ से पंद्रह सौ ईसा पूर्व, और आपका वैदिक काल है ये स्टार्ट होता है पंद्रह सौ ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व। अब देखिएगा, जो सिंधु घाटी सभ्यता उसमें और वैदिक काल में साहित्यिक स्रोत तो मिले हैं, लेकिन इनको पढ़ा बहुत बाद में गया है, ठीक है ना। इसलिए इन दोनों ही चीज़ों को हम आधे ऐतिहासिक काल में रखेंगे। तो देखिएगा, वैदिक काल क्या था, या फिर वैदिक काल को हम वैदिक सभ्यता भी कह सकते हैं। तो देखिएगा, वैदिक सभ्यता है ये सिंधु सभ्यता के पतन के बाद आई थी। और जो व्हीलर महोदय हैं उन्होंने सिंधु घाटी की सभ्यता का पतन पंद्रह सौ ईसा पूर्व माना है। तो ऐसा माना जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन बाहरी आक्रमणों से हुआ था, और ये ये बाहरी आक्रमण है, ये आर्यों के आक्रमण ही थे, तथा वैदिक सभ्यता का उदय हुआ। तो आर्यों ने, जो आर्य हैं उन्होंने क्या करा, सिंधु घाटी सभ्यता पर आक्रमण किए और सिंधु घाटी सभ्यता का पतन किया, और उसके बाद वैदिक सभ्यता का उदय होता है। और इस वैदिक सभ्यता को आर्य सभ्यता भी कहा गया है। पंद्रह सौ ईसा पूर्व से हम वैदिक काल का प्रारंभ मानते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय थी, लेकिन वैदिक जो सभ्यता है वह ग्रामीण सभ्यता थी। और वैदिक कालीन जो आपकी सभ्यता है इसका कालक्रम क्या था? 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। तो देखिएगा थोड़ा डिटेल से हम देखते हैं यहाँ पर। वैदिक सभ्यता वैदिक सभ्यता का टाइमिंग क्या था? 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। तो सिंधु सभ्यता के शहरों एवं प्रशासनिक व्यवस्था के पतन के बाद भारत में एक बार फिर से ग्रामीण सभ्यता का उदय हुआ था। और इस वैदिक सभ्यता के प्रवर्तक हैं वो आर्य थे। इसे वैदिक सभ्यता माना गया है। यह सभ्यता प्राचीन भारत की सभ्यता है। वैदिक शब्द, अब देखिएगा वैदिक शब्द का अर्थ क्या होता है। तो जो वैदिक शब्द है यह है वेद से बना है, इसका अर्थ होता है ज्ञान। इसी वैदिक शब्द से बना है वैदिक सभ्यता। और वैदिक सभ्यता के प्रवर्तक, मान लो कभी एग्जाम में आ जाए कि भाई वैदिक सभ्यता के प्रवर्तक किसे कहा गया है, वो है आर्य। आर्य प्रवर्तक होने के कारण यह सभ्यता आर्य सभ्यता भी कही गई है। आर्य शब्द है ये अरि से बना है और इसका शाब्दिक अर्थ है सर्वोत्तम। अरि का शाब्दिक अर्थ क्या है? सर्वोत्तम। अतः आर्य का शाब्दिक अर्थ हुआ श्रेष्ठ। कई बार पूछ लेते हैं भी आर्य शब्द है इसका अर्थ क्या है, तो आर्य का शाब्दिक अर्थ है श्रेष्ठ। कई विद्वानों के अनुसार आर्यों का मूल आधार जाति ना होकर एक भाषा वर्ग समूह है, ठीक है ना। और कई विद्वान ऐसे हैं वो आर्यों को अलग-अलग स्थानों से आए हुए मानते हैं। तो देखिएगा कई महत्वपूर्ण विद्वान ऐसे हैं जिन्होंने अपनी परिभाषा दी है और कई बार परीक्षा में पूछ भी लेते हैं। वो देखिएगा, सबसे पहला मत है मैक्स मूलर का। तो मैक्स मूलर ने कहा है कि आर्य है वो मध्य एशिया से आए थे, ठीक है ना। और डॉक्टर संपूर्णानंद हैं वो बोलते हैं कि आर्य वो आल्प्स पर्वत से आए थे। इसी प्रकार हमारे दो भारतीय विद्वान भी हैं, जैसे बाल गंगाधर तिलक, स्वामी दयानंद सरस्वती। तो बाल गंगाधर तिलक हैं, इन्होंने कहा है कि आर्य हैं वो आर्कटिक अर्थात उत्तरी ध्रुव से आए हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती का कहना है कि आर्य है वो तिब्बत से आए। लेकिन इनमें सबसे जो महत्वपूर्ण मत है वह मैक्स मूलर का मत है। और मैक्स मूलर ने आर्यों को कहाँ से आया हुआ बताया? मध्य एशिया से, ठीक है ना, ये ध्यान में रखने वाली बात है। तो मैक्स मूलर के अनुसार आर्य कहाँ से आए? मध्य एशिया से।
अब देखिएगा, जो वैदिक सभ्यता है इसके बारे में जानकारी के प्रमुख स्रोत क्या हैं? पुरातात्विक और साहित्यिक दोनों स्रोत हैं, लेकिन जो साहित्यिक स्रोत हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और साहित्यिक स्रोतों में क्या है? वेद। तो वैदिक सभ्यता के बारे में जानकारी के प्रमुख स्रोत वेद हैं, अतः इसे वैदिक सभ्यता या फिर वैदिक संस्कृति कहा गया। सामान्यतः ये माना जाता है कि जिन विदेशी आक्रांताओं ने हड़प्पाई नगरों को नष्ट किया वे ही क्या थे? आर्य थे। ठीक है ना। ऋग्वेद में भी इस बात का उल्लेख किया गया है। तो वेदों में सबसे पुराना जो वेद है वो कौन सा है? ऋग्वेद। ऋग्वेद में दास दस्युओं को अकर्मन अर्थात वैदिक क्रियाओं को न करने वाला, अदेवयु वैदिक देवताओं को न मानने वाला, अयज्वन यज्ञ न करने वाला, अन्य व्रत वैदिकेतर व्रतों का अनुसरण करने वाला, मृदवाक अपरिचित भाषा बोलने वाला तथा अब्रह्मन श्रद्धा और धार्मिक विश्वास से रहित, अव्रत व्रतों से रहित। तो ऋग्वेद में जो दास दस्यु हैं उनको अकर्मन, अदेवयु, अयज्वन, अन्यव्रत, मृदवाक, अब्रह्मन और अव्रत कहा गया है। ऋग्वेद में इन्द्र को दास दस्युओं का नाश करने वाला अर्थात दस्युहन कहा गया है। अब देखिएगा ऋग्वेद में दास दस्यु किन्हें कहा गया है? हड़प्पाई लोगों को, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को ऋग्वेद में दास दस्यु कहा गया है। तो ऋग्वेद में दास दस्युओं के पुरों का भी वर्णन किया गया है। इन पुरों का विनाश इन्द्र ने किया, जिस कारण इन्द्र को पुरंदर कहा गया है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है ये पुरंदर किस देवता को कहा गया है? इन्द्र को, ठीक है ना। अब देखिएगा यहाँ पर जो आर्य शब्द आया है इसका अर्थ है श्रेष्ठ, उत्तम, अभिजात्य, उत्कृष्ट, स्वतंत्र तथा कुलीन। वैदिक सभ्यता ये मूलतः ग्रामीण सभ्यता थी। कई बार पूछ लेते हैं वैदिक सभ्यता कौन सी सभ्यता थी और सिंधु घाटी सभ्यता कौन सी सभ्यता थी। तो जो आपकी वैदिक सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता थी, सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। इस सभ्यता का मुख्य व्यवसाय पशुपालन था, जबकि कृषि गौण धंधा था, ठीक है ना। वैदिक सभ्यता है, इसका मुख्य व्यवसाय क्या था? पशुपालन, और गौण धंधा कौन सा था? कृषि। जबकि सिंधु घाटी सभ्यता है उसमें कृषि था, वो आर्थिक जो व्यवस्था थी उसका सबसे महत्वपूर्ण पार्ट था कृषि।
ऋग्वैदिक काल को पूर्व वैदिक काल भी कहा जाता है। इस काल के बारे में ऋग्वेद से जानकारी प्राप्त होती है तथा इस काल में कांसा तथा तांबा धातु का प्रयोग होता था। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, जान जो वैदिक सभ्यता की जानकारी के स्रोत हैं उनमें जो साहित्यिक स्रोत हैं उनसे हमें पता चलता है कि जो वैदिक सभ्यता है इसको हम दो भागों में बांट सकते हैं। वो कौन कौन से दो भाग है? ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल, ठीक है ना। और जो वैदिक काल है इसका जो टाइम था वो क्या था? देखिएगा, जो वैदिक काल है इसका टाइम था वो क्या था? 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। अब इसको क्या है कि दो भागों में बांटा गया था। वो दो भाग कौन से थे? ऋग्वैदिक काल, ऋग्वैदिक काल है ये 1500 से 1000 ईसा पूर्व और उत्तर वैदिक काल था ये 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। तो ऋग्वैदिक काल है इसके बारे में ऋग्वेद से ज़्यादा जानकारी प्राप्त होती है। ऋग्वेद से जो भी जानकारी प्राप्त होती है वह ऋग्वैदिक काल अर्थात इसको पूर्व वैदिक काल भी कहा गया है। और इसी प्रकार जैसे उत्तर वैदिक काल है तो उत्तर वैदिक काल के बारे में हमें जानकारी सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण, आरण्यक तथा उपनिषदों से मिलती है। उत्तर वैदिक काल के बारे में सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद से जानकारी मिलती है तथा इनके अलावा आरण्यक, ब्राह्मण ग्रंथों, संहिता, वेदांग आदि से भी जानकारी प्राप्त होती है। उत्तर वैदिक काल की एक विशेषता ये महत्वपूर्ण है कि इस काल में लोहे का प्रयोग प्रारंभ हुआ था, ठीक है ना। सर्वप्रथम लोहे की खोज उत्तर प्रदेश के एटा जिले के अतरंजी खेड़ा नामक स्थल से हुई थी। अब देखिएगा वैदिक काल की जानकारी के स्रोत, पुरातात्विक स्रोत एवं साहित्यिक स्रोत। तो पुरातात्विक स्रोत बोगजकोई का अभिलेख, ठीक है ना, कई बार पूछ लेते हैं बोगजकोई का जो अभिलेख है इसके बारे में। तो यह अभिलेख मध्य एशिया से प्राप्त हुआ है जो 1400 ईसा पूर्व का है। इस अभिलेख पर इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य नामक देवताओं का उल्लेख किया गया है। इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य। गैरिक मृदभांड जिसे ओसीपी भी कहा गया है, तो ये पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक काल के उत्खनन में मिले मिट्टी के बर्तन हैं। तो गैरिक मृदभांड कौन से बर्तन हैं? जो ऋग्वैदिक काल के उत्खनन से मिले मिट्टी के बर्तन हैं। इसी प्रकार चित्रित धूसर मृदभांड PGW, तो उत्तर वैदिक काल के उत्खनन में मिले मिट्टी के बर्तन। उत्तर वैदिक काल के उत्खनन में मिले मिट्टी के बर्तन क्या कहलाते हैं? चित्रित धूसर मृदभांड PGW। अब देखिएगा साहित्यिक स्रोत, तो वेदों से जानकारी, वैदिक सभ्यता के बारे में वेदों से जानकारी प्राप्त होती है। वेदों के तौर पर वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया है। वो कौन कौन से हैं दो भाग?
एक आपका है ऋग्वैदिक काल और एक है उत्तर वैदिक काल। तो इन सब के बारे में हम आगे के वीडियो में अलग-अलग पढ़ेंगे, ऋग्वैदिक काल के बारे में, उत्तर वैदिक काल के बारे में, वेदों के बारे में, ब्राह्मणों के बारे में, ठीक है। तो धन्यवाद स्टूडेंट्स, आज हमने इस वीडियो में वैदिक सभ्यता की थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करी और ऐसे ही बने रहे हमारे YouTube channel India old age पे। धन्यवाद।